नमस्कार, आप देख रहे हैं श्रेश्ट उत्राखंड और मैं हूँ आपके साथ गायत्री उत्राखंड में नए साल पर बिजली महंगी होगी या सस्ती इसको लेकर कयास बादी शुरू हो गई है लेकिन एक बार फिर उपभूपताओं की जेब पर फिर से महंगाई का बोच पढ़ना तैमाना जा रहा है जिसका सीधा असर 27 लाग उपभूपताओं की जेब पर पढ़ेगा साल 2023 अपने अंतिव बढ़ाप पर है और जल्दी साल 2024 आने को है लोगों के नए साल की शुरुआत में उत्राखंड पावर कॉर्परेशन ने 27 लाग बिजली उपभूपताओं को बड़ा जटका दिया है उत्राखंड पावर कॉर्परेशन लिमिटेड बिजली के दामों में बढ़हुतरी के लिए प्रस्ताव तयार कर चुका है जो की बिजली की बड़ी हुई कीमते एक अपरेल 2024 से लागू होंगी बता दे कि इस साल नियामक आयोग ने दरो में 9.68 परतिशत और वहीं पिछले साल 2.68 परतिशत बढ़हुतरी की थी UPCL ने बिजली बड़ोतरी से संबंदित याचिकार नियामक आयोग में दाखिल करने के लिए 23 दिसंबर तक की डेडलाइन मांगी है जो की पहले 30 नवेंबर तैकी गई थी इसे बढ़हा कर 23 दिसंबर किया गया है सूत्रों के मताबिक UPCL ने 25 से 30 बढ़हुतरी का प्रस्ताव तैयार कर लिया है जिसे कैबिनिट की बैठक में प्रस्ताव रखा जाएगा बढ़हुतरी के पीछे निर्धारिक से अधिक दामों पर बाजार से बिजली खरीद कर निर्धारिक कर से अधिक खर्च के अलावा यूपी से बटवारे में मिली ये शेर का करीब 4900 करोड खर्च शामिल है देखे बिजली महंगी होगी तो घर तो चर्मरा जाएगा घर का वजट चर्मरा आएगा और एक निश्चित सीमा पर ही ये बढ़हाना चाहिए यह नहीं कि आप इस तरह बढ़ाएंगे तो घर की जो जितनी भी बिजली से चलने वाली चीज़े हैं सभी महंगी हो जाएंगे आप अपने जिस श्टेट को बिजली बेच रहे हैं उनसे आप दाम बढ़ा के लिजिए परंतो उत्राखंड के निवाशियों को सस्ती दर पर तो बिजली दीजिए जो कि हम लोग यहां पर पले बढ़े हैं तो यह बड़ी सोचनी भी से और बिजली से चलने वाले सब उक उत्राखंड में प्रती महीने नई दर की व्यवस्था लागू होने के बाद से ही उपभोकता उपर बिजली के बिल में बोज बढ़ता चला गया है हाला कि नवंबर महीने में कुछ राहत जरूर मिली थी लेकिन इसके अलावा बाकी बहीनों में लोगों की दिक्कते बड़ी है खास बात ये है कि नया साल करीब है और नय साल से पहले उत्राखंड पावर कॉर्परेशन लिमिटेट की तरफ से राजे के उपभोकता उपर बड़ा बोज डाला गया है आज की हमारी इस खबर में बस इतना ही उत्राखंड से जुड़ी हर एहन खबर के लिए आप जरूर देखते रहेगा श्रेश्ट उत्राखंड